Hello students, good morning. आज हम चैप्टर नंबर फोर करने जा रहे हैं, present continuous and present simple. कल हमने चैप्टर नंबर जो है थ्री किया था, present continuous and present simple. उसमें हमने प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ मतलब कोई काम हो रहा है, शुरू हो गया है, ख़त्म नहीं हुआ। पर Present Simple में क्या था कि जो काम हम यूजुअली करते हैं, रोज़ करते हैं, ऑलवेज करते हैं, जो हमारा रूटीन है, रेगुलरली करते हैं, वो सेंटेंसेस हम Present Simple में बनाते हैं। तो इस चैप्टर में हमें बताया गया है कि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिन जिनको हम प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल जैसे नो, लाइक, ये वर्ड्स ऐसे हैं जिनको हम जिनको हम I am knowing, they are liking ऐसे यूज़ नहीं करते। हम इनको नॉर्मली क्या कहते हैं, we say I know, they like. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ बॉक्स में वर्ड्स दिए गए हैं, ये कुछ वर्ड्स हैं बॉक्स में जिनके जिनको हम प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ नहीं करते। ये प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ में हम इनको यूज़ नहीं कर सकते। तो कौन से हैं? Like, want, need, prefer, know, realise, suppose, mean, understand, believe, remember, belong, fit, contain, consist and see. Okay, जैसे कि एग्जांपल I am hunger, मुझे मैं भूखा हूँ, I want something to eat. यहाँ पे ये नहीं कहेंगे कि I am wanting to something eat. ठीक है, यहाँ पे हम ये कहेंगे I want, क्योंकि हमें ऊपर बताया गया ना इस बॉक्स में कि जो वांट है उसमें हम प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ नहीं यूज़ कर सकते। Do you understand what I mean, क्या आप समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ? Anna Anna does not seem very happy at the moment. अब एट द मोमेंट प्रेजेंट है, वो हमेशा खुश रहती है, एट द मोमेंट वो खुश नहीं लग रही, पर आना तो ये आना तो ये चाहिए था प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ में, पर हम यहाँ पे यूज़ क्या कर रहे हैं Present Simple, क्योंकि सीम है जो वो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ नहीं होता। ठीक है, जैसे कि think, I think Mary is Canadian but I am not sure. मुझे लगता है कि मैरी कनेडियन है पर मैं श्योर नहीं हूँ। What do you think of my plan, तुम मेरे प्लान के बारे में क्या सोच रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पे इस इस थिंक का मतलब है ओपिनियन देना या फिर किसी चीज़ में बिलीव करना। और आगे थिंक जब हम लेंगे मतलब इसके टू मीनिंग्स होते हैं थिंक के। अगर हम इसको प्रेजेंट में यूज़ कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ नहीं कर रहे तो उसके ये मीनिंग निकलेंगे। अगर हम कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ कर रहे हैं तो वो कंसीडर का मीनिंग निकलेगा। I am thinking about what happening, I often think about it. Consider कर रहा है कि मैं हमेशा ये सोचता हूँ, I am thinking about what happen. Nikki is thinking of giving up her job. अब ये कंसिडर कर रहा है कि वो निकी है जो अपनी जॉब सोच छो, छोड़ने के बारे में सोच रही है। See, hear, smell, taste, ये सभी Present Simple में यूज़ होते हैं, कॉन्टीन्यूज़ में यूज़ नहीं होते। जैसे do you see that man over there, this room smells, let's open a window.
हम ये तो नहीं कहेंगे कि this room is smelling. Okay, we often use can. Can के साथ हमेशा हम सी, हेयर, स्मेल, टेस्ट, ये कैन के साथ यूज़ होते हैं। लुक, फील भी ऐसे ही वर्ड्स हैं। He is selfish, he is being selfish, ठीक है। Are is, is am are being to say how something is behaving. जब हम किसी वर्ब के साथ is being लगाते हैं या आर बीइंग लगाते हैं या एम बीइंग लगाते हैं तो उसका मतलब क्या होता है कि हम किसी के बिहेवियर के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो it it's so hot today, तो आज का मौसम का बिहेवियर क्या है, वो गर्म है। सहा-, सहारा is very tired, सहारा बहुत टायर्ड है, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड्स हैं जो आपको इस बॉक्स में लर्न करने की ज़रूरत पड़ेगी कि जब आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज़ करोगे तो इन वर्ड्स के साथ I N G नहीं लगाओगे। ओके, तो उम्मीद है आपको एक्सरसाइज समझ में आ गई। आपको सिर्फ वर्ड्स याद करने एक्सरसाइज में। तो फर्स्ट हमारी एक्सरसाइज है put the verb into the correct form, present continuous और Present Simple। अब are you hungry, क्या आप भूखे हो? Do you want something to eat. अब वांट हमने क्या देखा था कि I N G नहीं आएगा तो इसमें सिंपल लगाएँगे। Don't put the dictionary away. अब यूज़ वर्ड तो है नहीं कहीं पे, अब ध्यान से देखो यूज़ वर्ड इस बॉक्स में नहीं है तो हम इसके साथ क्या लगा सकते हैं, I N G. I am, I am using it. Okay, third, don't put the dictionary away, away dictionary को वापस मत लेके जाओ या यहाँ से दूर मत करो। I need it, मुझे इसकी ज़रूरत है। अब नीड है इसमें, यस नीड इसमें है, तो हम नीड के साथ I N G नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे हम क्या लगाएँगे, I need, only I need it. Okay, who is that man, ये कौन आदमी है। What he wants, अब वांट वही वर्ड जो जिसके साथ हम I N G नहीं लगा सकते, what he wants. Who is that man, why dash he look at us, why he is looking at us. ये कौन आदमी है, ये हमारी तरफ क्यों देख रहा है। Alan says he is 80 years old but nobody dash him, पर nobody believes him, पर कोई भी उसकी बात का यकीन नहीं कर रहा कि वो 80 साल की हो गई। She told me her name, उसने मुझे अपना नाम बताया, but dash I not remember it now, पर मुझे अभी उसका नाम याद नहीं है। So remember is here, okay, remember is here, so we don't use I N G.
We can say I do not remember. ठीक है, जब आपको ये वर्ड्स मिल जाएं तो आपको Present Simple use करना है। Dash I think of selling my car, would you be interested in buying it. अब यहाँ पे वो कंसिडर की बात कर रहा है, तो I am thinking, हमने थिंकिंग के दो मीनिंग पढ़े थे, एक बिलीव और दूसरा कंसीडर। वो कंसीडर कर रहा है कि मुझे अपनी कार बेचनी है, मैं ये सोच रहा हूँ, क्या आप खरीदने में इंटरेस्टेड हो। Ninth, I think, I think you should sell your car. अब वो क्या कर रहा है, उसके बिहेवियर के बारे में बता रहा है कि I think, मुझे लगता है आपको ये कार बेच देनी चाहिए। Dash you not use it very often, आप उसको हमेशा तो यूज़ नहीं करते हो, तो you do not, अब ये ऑफन लगा है ध्यान से, do not using, क्योंकि आप कहोगे कि यहाँ पे यूज़ तो आ, यूज़ के साथ तो I N G आ ही सकता है, आ सकता है ना, पर हमें I N G नहीं लगाना क्योंकि यहाँ पे हमारे पास ऑफन की बात हो रही है। ठीक है, तो हम लिखेंगे you do not use it very often. Okay, air dash consist mainly of nitrogen और ऑक्सीजन। अब एयर में हमेशा ही नाइट्रोजन और ऑक्सीजन रहती है, ये तो हमें पता ही है, तो एयर कंसिस्ट्स। ओके, नेक्स्ट बेटा 4.2 आप छोड़ सकते हो क्योंकि ये आपको इस पिक्चर्स की तरफ से पिक्चर्स है जस्ट, ठीक है, ये आपको नहीं आएंगी। अंडरलाइन वर्ड्स आपको देखने हैं कि करेक्ट है और नहीं करेक्ट, अगर करेक्ट नहीं है तो उनको करेक्ट फॉर्म में लिखना है। Nikki is thinking of giving up her job, ठीक, वो सोच रही है अपनी जॉब छोड़ना, सही है। Are you believing in God, अब यहाँ पे बिलीविंग नहीं आएगा, do you believe, ठीक है, बिलीव जो वर्ड है उसके साथ हम I N G नहीं यूज़ करते। I am feeling hungry, is there anything to eat, okay ठीक है, फील हंग्री फील हो रहा है उसको, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, okay. That sauce is great, it's tasty, really good, it's tasty. अब इसका, इसका मीनिंग तो जुड़ नहीं रहा कहीं पे भी और हमारे पास यहाँ पे वर्ड भी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, वेयर is it, हाँ, this sauce is great, it's tasting really good. I am thinking this is your key, I am right, I, I think not thinking, ठीक है, उसे बिलीव है कि ये आपकी की है, वो आपसे पूछ रहा है, तो वो बिलीव में आएगा।
Four point three is okay. Now complete the sentence using the most suitable form of be. Be के साथ आपको फॉर्म यूज़ करनी है। बी का मतलब है कि आपको एम इज़ एम और आर यूज़ करना है और साथ में बीइंग यूज़ करना है जहाँ पे पॉसिबल है। अदरवाइज आपको इज़ एम आर सिंपल लिखना है। जहाँ पे पॉसिबल है वहाँ पे आपको बीइंग लगाना है। I I can't understand why he is being so selfish. Sahara is very nice. यहाँ पे क्या आएगा? Sahara simply is. You will look Sophia when you meet her. तुमने सोफिया, तुम सोफिया को देखना जब तुम मिलोगे। She is very nice. ठीक है, she is very nice. You are usually very patience, so why are you, why are, why dash so unable about waiting ten minute, ten more minutes. हाँ जी, so why are you being, why are you being so unreasonable about waiting ten more minutes. Why is not Steve at work? वो काम पे क्यों नहीं आया? Is he ill? क्या वो बीमार है? ठीक है, तो ये कुछ वर्ड्स हैं जिनको इस चैप्टर में सिर्फ ये वर्ड्स बताए गए हैं जिनको ध्यान में रख के आपको जो सेंटेंस बनाने हैं। अगर ये वर्ड्स आपको कहीं पे मिलते हैं सेंटेंस में तो इनके साथ आप I N G use नहीं करोगे। बस यही है इस चैप्टर में बेटा। फर्स्ट में, इस थर्ड चैप्टर में हमने कर लिया था कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस और सिंपल में क्या डिफरेंसेस है। ठीक है, डिफरेंसेस दोनों में सेम है, बट इस चैप्टर में हमें अलग से बताया गया कि कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनके साथ आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज़ नहीं कर सकते। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का मतलब वर्ड्स के साथ I N G आप यूज़ नहीं कर सकते। तो जहाँ पे भी आपको ये वर्ड्स मिले वहाँ पे आपने प्रेजेंट सिंपल यूज़ करना है, not use present continuous. उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा, आपकी एक्सरसाइज सॉल्व होगी होगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। कल हम चैप्टर नंबर फाइव के साथ मिलेंगे, तब तक आप इन चैप्टर्स को रिवाइज कर लो अच्छे से। हमारे फर्स्ट फोर चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। ओके ओके बेटा, have a nice day.